आज हम बनाएंगे अंडे की एक बेहतरीन सी डिश। इसकी ग्रेवी भी बहुत टेस्टी बनती है और इसको लास्ट में हम कोयले का धुआं देके तंदूर वाला फ्लेवर भी डालेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए और इस डिश को जरूर जरूर ट्राई कीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स निकाल के रखे हैं। ये सारी वही चीजें हैं जो हमारे किचन में इजीली अवेलेबल होती है और हमारा मेन इंग्रेडिएंट है ये अंडे। पांच अंडों को मैंने बॉईल करके लिया था और मैं इस तरह से इसे काट रही हूँ। इस तरह से हमें ना इनकी स्लाइसेस बना लेनी है। उसके बाद बनाएंगे हम एक मसाला। तो मसाले में मैंने लिए हरी मिर्ची, धनिया, थोड़े से पुदीने के पत्ते और एक टमाटर। इन सब चीजों को हम मिक्सी जार में डाल देंगे और इसको हमें ना दरदरा पीसना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल फाइन पेस्ट नहीं की है मैंने, थोड़ा सा इसमें मोटापन रहा है। अगर टमाटर के एक दो टुकड़े भी रह जाए तो कोई बात नहीं, ये भी अच्छा लगता है। उसके बाद कढ़ाई में मैंने लिया है तेल और तेल गर्म होने के बाद हम डालेंगे जीरा। जीरा थोड़ा सा चटक जाए तो हम डालेंगे दो बारीक कटे हुए प्याज और प्याज को हमें हल्का सा भून लेना है। प्याज को हल्का सा भूनने के बाद हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसको अच्छे से भून लेंगे जब तक अदरक लहसुन की जो कच्ची महक है वो ना चली जाए। इसके बाद हम डालेंगे सूखे मसाले, जिसमें मैंने लिया है आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच भुने जीरे का पाउडर, एक बड़ा चम्मच भर के धनिया पाउडर लिया है, स्वादानुसार नमक लिया है और इन सबको हमें अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद हम डालेंगे जो हरा मसाला हमने पीस लिया था, धनिया, पुदीना, हरी मिर्च और टमाटर का, और इसको अच्छे से मिक्स करके पका लेंगे। करीब दो से तीन मिनट तक मैंने मसालों को अच्छे से भून लिया है और आप देख सकते हैं इसमें से थोड़ा सा ऑयल भी रिलीज होने लग गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक कटोरी फेंटा हुआ दही। दही को बिल्कुल अच्छे से फेंट लिया है और बहुत ही क्रीमी इसका टेक्सचर आ गया है। और जब भी आप किसी भी ग्रेवी में दही को मिलाएं तो गैस को लो फ्लेम पे रखें, नहीं तो दही आपका फट जाएगा, ग्रेवी पूरी फट जाएगी। इसीलिए जब भी आप दही मिलाएं तो फ्लेम कम करें, अच्छे से मिक्स कर लें। जब सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए तो आप फ्लेम को बड़ा कर सकते हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ करीब एक कप पानी और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम फ्लेम को तेज कर देंगे और करीब दो से तीन मिनट तक इसे अच्छे से उबाल आने देंगे। पूरी अच्छे से ये बॉईल होनी चाहिए दो से तीन मिनट तक, ठीक है।
और अब हम गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे और इसमें ये डालेंगे अंडे जो हमने कट कर लिए थे। उसके बाद हम डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला। उसी के साथ एक हरी मिर्च को इस तरह से कट कर लेंगे। एक चम्मच कसूरी मेथी और हरा धनिया भी हम इसमें मिला लेंगे। और अब इन सारी चीज़ों को बिल्कुल हल्के हाथों से हमें मिक्स कर लेना है। और अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। तंदूर फ्लेवर के लिए हम कोयले का धुआँ दे रहे हैं, तो यहाँ पर मैंने एक कोयले को इस तरह से गर्म कर लिया है। एक कटोरी रख ली है अपने कढ़ाई में, उसके ऊपर मैं डालूँगी थोड़ा सा घी, आप ऑयल या घी डाल सकते हैं, और इसको ढक देंगे। ढकते ही इसमें जो आग है वो बुझ जाएगी और कम से कम दो मिनट के लिए हमें ये धुआँ देना है। ज़्यादा देर भी ना रखिए वरना आपकी सब्जी कड़वी हो जाएगी। अब हम इस कटोरी को हटा देंगे और हमारा tandoori anda tikka masala बनके तैयार है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.